नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करेंगे टाटा पावर के शेयर के बारे में। स्टॉक की बात करूं तो अराउंड 232 के लेवल्स पे स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ दिखाया आप सभी को आज के सेशन में। स्टॉक में लगभग 2 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए एंड एवरेज वॉल्यूम्स 1.9 करोड़ शेयर्स का, यानी कि एवरेज वॉल्यूम्स के मुकाबले ही शेयर्स जो हैं ट्रेड होते हुए दिखे। स्टॉक में सेकंड हाफ में एक एक्शन बनाए अच्छा खासा। स्टॉक पूरे दिन 229, 227 पे ट्रेड करता रहा, लेकिन लास्टली स्टॉक 233 के पास आता हुआ दिखा है। दोस्तों ये स्टॉक एक ब्रेकआउट के बिल्कुल नेक पे, यानी नेक लाइन आप कह सकते हैं, वहीं पे खड़ा है। एंड अगर ये ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पे काफी अच्छी एंड काफी बढ़िया तेजी बन सकती है, जहाँ पे आपके लिए कुछ अच्छे मौके होंगे पैसा कमाने के। तो कौन सा है ब्रेकआउट लेवल, कहां तक जा सकता है, किस तरीके से आपको अपनी स्ट्रेटेजी बनाती है, क्या एसएल रखना है एंड क्या टारगेट होगा आपका, इसके बारे में बात करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों आप सभी को मैं बताना चाहूंगा, जब इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स आए जो कि खराब लगे मार्केट को एंड स्टॉक उसके बाद गिरा भी अच्छा खासा, वहीं आप सभी के साथ मैंने सजेस्ट करा कि ये स्टॉक को बेचना नहीं है। एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा, जो भी लॉन्ग टर्म निवेशक हैं इस शेयर में, उनके लिए काफी अच्छी इस कंपनी की केपेक्स स्टोरी है, यानी कि स्टॉक का मार्केट कैप लगभग 74,000 करोड़ का है अगर आप देखें तो, एंड स्टॉक का मार्केट कैप 74,000 करोड़ का है, लेकिन इसका केपेक्स प्लान जो है अगले 5 साल के लिए वो काफी हैवी है। आप सभी को ये तो मैं अपनी ऑलरेडी वीडियो में बता ही चुका हूं कि गवर्नमेंट का फोकस इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर काफी ज्यादा हैवी है। जैसे आप सभी ने देखा एथेनॉल ब्लेंडिंग को लेकर गवर्नमेंट ने अपने टारगेट्स को अपने टाइम फ्रेम से पहले मीट करे, वहीं जो ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे इनके टारगेट है, यानी कि अगले 5 साल में, यानी एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक, शायद I think 5 नहीं 3 साल में था I think, F Y twenty five तक जो गवर्नमेंट है उसका फोकस है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सेल्स को 3 टाइम्स करने का। अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सेल्स अगर बढ़ेगी तो ऑब्वियस सी बात है गाड़ियां चार्ज भी होंगी, एंड गाड़ियों को चार्ज करने का जिम्मा लिया है टाटा पावर ने, एंड टाटा पावर इस फील्ड में मार्केट लीडर है और ये स्टॉक आगे चल के काफी शानदार तरीके से ग्रो कर सकता है। ब्रोकरेज हाउसेस का कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव दोनों ही व्यू हैं, बट मुझे लगता है ये स्टॉक आपको आने वाले समय में बहुत अच्छा प्रॉफिट दिखा सकता है। अगर इसमें इनकेस कुछ उल्टा या गलत होता भी है तो हमारी सिंपल सी एक स्ट्रेटजी है कि 200 के ऊपर मेरा, 200 के नीचे तेरा, यानी 200 रुपए के ऊपर जब तक है तब तक मैं इसे होल्ड करूंगा, 200 के नीचे मैं बेच दूंगा। अगर इनकेस 190 होता है अगले दिन फिर 201 पे आता है तो आप खरीद लीजिए, आपका कुछ नहीं जाएगा, केवल ट्रेडिंग लगेगी। बट इस ट्रेडिंग को आप कब तक झेल सकते हो, ये मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा 2 से 3 बार होगा, अगर होगा भी तो, वरना होता ही नहीं है। पिछले छह सात, छह से आठ महीने में एक बार हुआ, वो भी अभी रिसेंटली।
अब अगर आप ये दो तीन बार इनकेस होता भी और आप झेल लेते हो तो मैं आपको बता दूं आप तीन बार दो तीन बार ट्रेडिंग दे दोगे ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन आप बिल्कुल सेफ रहोगे। एंड अभी जो है स्टॉक का प्राइस भी 200 से ज़्यादा दूर नहीं है। इनफैक्ट अभी तो फिर भी 15% के लगभग दूर हो गया है। Two seventeen to two hundred twelve के पास जब था तब तो बिल्कुल कुछ था ही नहीं खोने के लिए। मुझे लगता है अगर ये गिरावट देता है एंड मौके देता है आपको तो दोबारा इसी स्ट्रेटेजी से लॉन्ग टर्म खेलिए। इस स्टॉक की बात करूं तो अगले पांच साल में ये स्टॉक, ये कंपनी जो है पिचहत्तर हजार करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी लगभग सत्तर हजार करोड़ का केपेक्स करना, सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ का केपेक्स करने वाली है। यानी कि जितना मार्केट कैप है उतना ही केपेक्स करने वाली है। कंपनी ने रिजल्ट्स के बाद अनाउंसमेंट करी थी कि 750 बिलियन का हम कहीं ना कहीं केपेक्स करेंगे। तो कंपनी काफी ज्यादा एग्रेसिव है अपने केपेक्स को लेकर, अपने आप में इन्वेस्ट करने को लेकर। एंड कंपनी ने रिसेंटली अनाउंस करा कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री यानी कि जो ये वित्त वर्ष चल रहा है इसी में कंपनी लगभग 14,000 करोड़ का केपेक्स करेगी। जो वो पिचहत्तर हजार करोड़ का केपेक्स प्लान है उसमें से 14,000 करोड़ का केपेक्स इसी साल करेगी, जिसको उन्होंने दो, आ, दो तरीके से बांटा है। पहला रिन्यूएबल्स में एंड दूसरा अपने अलग कामकाज में। अब रिन्यूएबल्स की बात करें तो लगभग 10,000 करोड़ का केपेक्स 14,000 करोड़ में से रिन्यूएबल्स में करेगी कंपनी। तो आप देख सकते हैं काफी फोकस में है कंपनी एंड काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है। अब बात करते हैं लेवल्स की, तो 233 का लेवल है। 8 जून में जहां स्टॉक हाई लगाया था एंड वहीं से गिरना शुरू हुआ था। स्टॉक में रिसेंट में अभी जो हाई लगे twenty, two thirty two, two thirty three का ही लगा, जो कि फिफ्टी, ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई को लगाया। उसके बाद रिजल्ट आए, स्टॉक गिर गया, लेकिन फिर से ऊपर आया। तो 233, 234 का ये लेवल होगा, जो अगर स्टॉक क्रॉस करता है तो ये स्टॉक सीधे 242 से लेकर 247 तक जा सकता है। तो यानी कि आगे आप रुक जाएं, ब्रेकआउट होने दें, फिर खरीदें। एंड जिसके पास है मुझे लगता है उन्हें होल्ड करना चाहिए। एंड होल्ड के लिए मैं आपको एक एसएल देने की कोशिश करूं तो वो 230 का होगा, छोटा एसएल बिल्कुल 229 का रख लीजिए आप, इंट्राडे का निकल के आ रहा है। बट अगर कोई medium term to long term hold कर रहा है, यानी कि शॉर्ट टर्म कह सकते हैं, लॉन्ग टर्म हटा दीजिए, शॉर्ट टर्म बात करें तो 219 का एसएल के साथ आप बने रहिए इस स्टॉक में। जितना डिप मिले वो खरीदने के मौके ढूंढें, या फिर 233 के ब्रेकआउट होने के बाद 229 के एसएल के साथ खरीदें। तो ये मेरी वीडियो टाटा पावर के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.